हेलो फ्रेंड्स, अब आप स्क्रीन पे देख रहे हैं दुनिया के top five most expensive paintings. और इन्हीं की लाइन में अब आ गया है ये। अगर आप सोच रहे हैं कि ये क्यों हुआ, ये क्या फिनोमिनन है, और अगर आप ये समझना चाहते हैं तो ये वीडियो है आपके लिए। आज के वीडियो में हम समझेंगे non fungible tokens या NFTs क्या होते हैं। मेरा नाम है raghunandan, आप देख रहे हैं ValueShastra and it's about time you roll that intro. अब अगर आपको NFT यानी non fungible tokens को समझना है तो इस टर्म को दो पार्ट में डिवाइड करना होगा, पहला नॉन फंजिबल और दूसरा टोकन्स। अब नॉन फंजिबल का मतलब क्या हुआ? नॉन फंजिबल यानी नॉन रिप्लेसेबल। कंसिडर कीजिए एक एग्जांपल, आपके पास एक 500 का नोट है, उस 500 के नोट को आप रिप्लेस कर सकते हैं 100 रुपए की 5 नोट से। पर वही अगर आपके पास 1972 का रॉयल एनफील्ड बुलेट बाइक है तो आप उसे आज रिप्लेस नहीं कर पाएंगे सिमिलर बुलेट बाइक से, वो विंटेज क्लासिक बाइक ही रहेगी। And that is why it is one of a kind. तो जो वन ऑफ अ काइंड चीज होती है उसे नॉन रिप्लेसेबल या नॉन फंजिबल कहा जाता है। अब आ जाते हैं हम टोकन वाले पार्ट पे। टोकन यानी certificate of ownership and certificate of uniqueness. ये प्रूव करने के लिए कि वो चीज़ नॉन फंजिबल है, उसका एक टोकन होना चाहिए, उसका एक सर्टिफिकेट होना चाहिए। यही सर्टिफिकेट को कहा जाता है टोकन। अब आप कहेंगे कि ये अब तक क्यों पॉसिबल नहीं था? ये अब तक इसलिए पॉसिबल नहीं था क्योंकि कोई एक सेंट्रल अथॉरिटी नहीं थी जो डिजिटल आर्ट को या डिजिटल एसेट्स को सर्टिफाई करे और उसके ओनरशिप का रिकॉर्ड रखे। अब जैसे आपको पता है कि मोनालिसा बहुत फेमस पेंटिंग, सबको पता है, वो लूवरे म्यूजियम में रखा हुआ है और उनके पास उसकी ओनरशिप है। वैसे ही अगर कोई डिजिटल आर्ट या डिजिटल एसेट है तो उसके भी यूनिकनेस का जो सर्टिफिकेट है उसे भी कहीं सेव करने की जरूरत पड़ती है। यही पिक्चर में आ जाता है हमारा इथेरियम। अब इथेरियम क्या है? ये भी एक cryptocurrency है, पर यह थोड़ी अलग है बिटकॉइन से। अब बिटकॉइन क्या है, blockchain क्या है, इसके लिए I would suggest आप हमारा ये वीडियो देखें। इथेरियम कैसे अलग है? तो इथेरियम की जो blockchain होती है उसमें हम ट्रांजैक्शन के साथ साथ उसका जो लेजर होता है उसमें हम ट्रांजैक्शन के साथ साथ ये सर्टिफिकेट्स भी सेव कर सकते हैं। That is why ये रिकॉर्ड अब कहीं सेव हो रहा है और आपको गारंटी है कि आप यूनिक ओनर है इस चीज के, which is why इन सारी चीजों की वैल्यू बढ़ जाती है।
दैट इज़ वाई हमने देखा ये जो पेंटिंग है ये 70 मिलियन में सोल्ड हुआ बिकॉज़ एक तो ये आर्टिस्ट बहुत फ़ेमस है और दूसरा इसका यूनिकनेस। इस कंसेप्ट को समझने के लिए हम देखते हैं महिंद्रा थार को। इसकी नई जनरेशन लॉन्च हुई थी लास्ट ईयर। जब वो जनरेशन लॉन्च हुई तो उन्होंने कुछ इनिशियल मॉडल्स जो first of the assembly line models थे उनको एक एक नंबर दे दिया और उसमें से जो फ़र्स्ट कार बेची गई वो थ्रू ऑक्शन बेची गई। अब बिकॉज़ वो यूनिक थी एंड इस नई जनरेशन की थी, वो कितने में बिकी? एक करोड़ रुपये में बिकी। सो इवन दो आज आप मार्केट में जाके सेम कार पंद्रह लाख के करीबन ले सकते हैं, उस कार का सिग्निफिकेंस अलग था, उस कार की वैल्यू देखने वाले की नज़र में अलग थी, इसलिए उसने इतना पैसा पे किया। Same thing happens with digital art. आप चाहे उसकी कितनी भी कॉपीज बना ले, पर उसका ऑथेंटिक राइटफुल ओनर तो एक ही होगा, इसीलिए लोग उसके लिए पैसा पे करते हैं। यहाँ एक बात और समझ लीजिए, ऐसा नहीं है कि सिर्फ पेंटिंग्स या आर्टवर्क ही बेचे जाते हैं। जैक डॉर्सी जो ट्विटर के फाउंडर है, उन्होंने अपना पहला ट्वीट भी ऐसे ही टोकनाइज करके बेचा है। वैसे ही बहुत सारी और चीजें बन रही है और बिक रही है। इवन आप भी अपना खुद का एक NFT बना सकते हैं और अगर लोगों को पसंद आए तो लोग वो खरीद सकते हैं। मैं कुछ वेबसाइट्स डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा जहां पर जाके आप ये सब चीजें कर सकते हैं। The big question that everyone is asking कि क्या NFT इंडस्ट्री में बबल है? अब इसका आंसर देने के लिए I think you should consider that art lies in the eyes of the beholder. किसी को किस में ब्यूटी दिख जाए हम क्या बता सकते हैं। अब आप कहेंगे कि ऐसी चीज़ें तो एग्जिस्ट भी नहीं करनी चाहिए, या आप कहेंगे कि ऐसी चीज़ें ज़रूर एग्जिस्ट करनी चाहिए। दोनों के लिए प्रोज एंड कॉन्स है, दोनों के कुछ आर्गूमेंट्स फॉर है, कुछ आर्गूमेंट्स अगेंस्ट है। वैसे एग्जिस्ट मुझे लगता है कि राधे भी एग्जिस्ट नहीं करनी चाहिए, पर वो कल रिलीज हो गई और धड़ल्ले से लोग देखे जा रहे हैं। सो ये सारी चीज़ें रिलेटिव हो जाती है। अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मुझे नहीं लगता कि ये कोई बहुत ब्यूटीफुल या बहुत आर्टिस्टिक वर्क है, but again what would I know about modern art, इसे हम मॉडर्न आर्ट ही कहेंगे। उम्मीद है आपको अब NFT की सारी बातें पता चल गई होगी, एटलीस्ट बेसिक कंसेप्ट्स आपकी क्लियर हो गई होगी। हमारे नेक्स्ट वीडियो का टॉपिक है how to start investing for absolute beginners, जहां हम कवर करेंगे सारे डिस्काउंट ब्रोकर्स और फुल सर्विस ब्रोकर्स। तो अगर आप भी इन्वेस्टिंग में नए हैं, आपको भी ये सारी बातें जाननी है, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको इन सारी चीज़ों का नोटिफिकेशन मिल जाए, आपके सब्सक्रिप्शन में ये सारे videos आ जाए। बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें और आपके सुझाव हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं। Till next time, stay healthy, stay happy and keep investing. Bye bye.